Good morning everyone. This is my fourth video from class UKG. I today I am going to learn about comparison of position. तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? comparison of position का first topic inside and outside. Inside means अंदर, आउटसाइड मीन्स बाहर। जैसे ये लायन पिंजरे के अंदर है मतलब ये इनसाइड है, और ये रैट पिंजरे के बाहर है मतलब ये आउटसाइड है। तो सर्कल the correct position बोल रहा है जो सही पोजीशन में होगा उसको आपको सर्कल करना है। जैसे the chick is inside slash outside the nest. बोल रहा है ये जो चिक है ये जो है इसमें घोंसला के अंदर है या बाहर है, तो ये जो है नेस्ट के अंदर है मतलब इनसाइड है, तो हम इनसाइड में सर्कल करेंगे। दूसरा है the rabbit is inside slash outside the burrow. बोल रहा है ये जो रैबिट है ये ये हॉल में जो है अंदर है कि बाहर है, तो ये बाहर है तो ये आउटसाइड है, तो हम लोग आउटसाइड में सर्कल करेंगे। तीसरा है the book is inside outside the bag. Book जो है बैग के आउटसाइड है कि इनसाइड है, तो बुक जो है बैग से बाहर है मतलब आउटसाइड है, तो हम लोग आउटसाइड में सर्कल करेंगे। चौथा है हमारा the man is inside outside the car. Man जो है वो आई आउटसाइड है या इनसाइड है, तो मैन जो है वो अंदर है मतलब इनसाइड है, तो हम लोग इनसाइड में सर्कल करेंगे। उसके बाद हमारा आता है टॉप एंड बॉटम। तो टॉप मीन्स सबसे ऊपर और सबसे ऊपर और बॉटम में सबसे नीचे। तो हम लोग देखते हैं ये जो मंकी है ये ऊपर में है, सबसे ऊपर में है, और ये जो टोटवाइज क्रोकोडाइल है ये सबसे नीचे है। तो tick on the object which is at the top of the other. बोल रहा है ये दोनों में से टॉप सबसे ऊपर कौन है, तो सबसे ऊपर ये वाला काइट है, तो हम इसमें टिक लगाएंगे। दूसरा बोल रहा है tick on the object which is at the bottom of the other. सबसे नीचे कौन सा है, तो सबसे नीचे कौन सा, तल में कौन सा है, ये वाला है, तो हम इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद आता है near and far. Near means नज़दीक, फार मीन्स दूर। तो बोल रहा है the ball is near to the baby. Ball जो है वो बेबी से नियर है मतलब नज़दीक है। And the car is far from the baby, और कार जो है वो बेबी से फार है मतलब दूर है। तो tick the near and cross the far one. जो नियर में है उसे हम टिक करेंगे और जो फार में है उसे हम क्रॉस करेंगे। तो बॉय के नियर में कौन सा ट्री है, ये वाला, तो हम इसे टिक करते हैं और इसे क्रॉस करना है। उसके बाद इसमें भी इसी तरह से करना है। ये बॉय के सबसे नज़दीक कौन सा बुक है, ये वाला, तो नियर वाले को टिक किए और फार वाले को हम क्रॉस करेंगे। उसके बाद आता है ऑन एंड अंडर। ऑन मतलब के ऊपर, अंडर मीन्स के नीचे। The monkey are on the tree, बोल रहा है मंकी जो है ट्री पेड़ के ऊपर है और मैन जो है, man is under the tree, man जो है पेड़ के नीचे है। तो colour the under object with red, बोल रहा है जो ऑब्जेक्ट अंडर में है, नीचे है, उसमें हम रेड कलर करेंगे। And on object with the green, और जो ऊपर है उसमें हम ग्रीन कलर करेंगे। तो ये, ये वाला काइट हमारा ऊपर है तो इसमें हम ग्रीन कलर करेंगे, एंड ये वाला भी ऊपर है तो इसमें हम ग्रीन करेंगे। और ये अंडर मतलब नीचे है तो इसमें हम रेड कलर करेंगे, ये भी नीचे है तो हम इसमें रेड कलर करेंगे। इसके बाद आता है हमारा मोर और लेस। मोर मीन्स ज़्यादा, लेस मीन्स कम। तो डियर are more, dear जो है ज़्यादा है और कैमल्स are less, camel कम है, क्योंकि मोर फोर है एंड कैमल जो है थ्री है, तो वो मोर से कम है तो वो लेस हो गए। Count the object in which group and write their number in the box. Tick the group which has more object. पहले बोल रहा है इस ऑब्जेक्ट को जो ग्रुप में ऑब्जेक्ट है इसे आप काउंट कीजिए और यहाँ लिखना है। फिर दूसरे ग्रुप को आपको काउंट करना और लिखना है। उसके बाद आपको कंपेयर करना है कि कौन सा बड़ा है, जो बड़ा है मोर ज़्यादा है उसमें आपको टिक करना है। तो हम एक आपका दिया हुआ है, दूसरा में आपका यहाँ थ्री है तो हम थ्री लिख दिए। यहाँ फाइव ऑब्जेक्ट है तो हमने फाइव लिख दिया। थ्री और फाइव में मोर कौन है, फाइव, तो हम फाइव में टिक करेंगे। उसके बाद ये एरोप्लेन थ्री है और ये फोर है, तो थ्री और फोर में फोर मोर है तो हम फोर में टिक कर दिए। उसके बाद ये हमारा सिक्स, ये हमारा थ्री। काउंट करने के बाद सिक्स और थ्री में हमारा सिक्स ज़्यादा है, मोर है, तो हम सिक्स में टिक कर दिए। उसके बाद आता है हमारा ऑड वन आउट, जो एक अलग होगा उसको आपको टिक करना है। Tick the odd one in which set, इस सेट में जो अलग होगा उसको टिक करना है। जैसे इस कैरेट में ये कॉलीफ्लावर एकदम अलग है तो इसमें हम टिक किए। ये एप्पल में बनाना अलग है, चार एप्पल जिसमें एक ही बनाना है, ये एकदम अलग है तो हम इसमें टिक किए। इसी तरह से ये पाँच का सेट में ये एक एकदम अलग है तो इसमें हम टिक किए। इसके बाद ये जो जितने भी बेल हैं उसमें से ये केक अलग है तो इसमें हम टिक किए। उसके बाद हमारा आया ये पोटैटो, ये जो टमाटो है, टमाटो में ये ऑरेंज अलग है तो इसमें हम टिक किए। इस तरह से ये थर्मस है, थर्मस में ये बोतल अलग है तो इसमें हम टिक कर देंगे। उसके बाद आएगा हमारा many and few. Many means ज़्यादा, फ्यू मीन्स थोड़ा सा कम, थोड़ा सा। There are many ants and few birds. बोल रहा है यहाँ जो है मेनी एंट्स, बहुत ज़्यादा एंट्स हैं और यहाँ फ्यू मतलब थोड़े से हैं। Tick the picture that has many duck. बोल रहा है इस पिक्चर में जिसमें ज़्यादा डक है उसमें आपको टिक करना है। तो देखिए इसमें तीन है, इसमें वन है, मतलब इसमें ज़्यादा है तो हम इसमें टिक करेंगे। फिर ये दोनों में इसमें दो है, इसमें चार है, मतलब इसमें ज़्यादा है तो इसमें हम टिक करेंगे। तो इस तरह से हमारा कम हमारा comparison of position complete हुआ। Thank you.